अगर आपके पास कोई UTM के क्वाडिनेट है और आपने आपको उनके लेटिचूड और लंगिचूड है तो वो आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में हम यही देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रेक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताके न्यू आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आउन टाइम मिल सकें तो इस कनवर्जन के लिए हम मुबाइल एप का यूज करेंगे इस एप का नाम है यूटिएम जियो मैप ये एप आपको मुबाइल प्ले स्टोर में इजिली मिल जाएगी आप वहां से इसको डॉनलोड करके यूज कर सकते हैं ये multiple function है इसमें आज की वीडियो में हम यहीं देखेंगे के coordinate को कैसे हम convert कर सकते हैं यूटिएम को latitude और longitude में तो जर्नल ही जो है ये data जो UTM का है वो हमारे पास coordinate की सूरत में होता है point number होता है, easting होता है, northing होता है, साथ में कोई elevation हो गयरा या description होती है तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपना format बनाना है, format में हमें क्या चीज़ required है यहां पे हमें सबसे पहले point ID required है, उसके बाद ये किस zone के हैं और ये north, north के हैं ये south के हैं, उसके बाद easting और narthing और यहां पे हम अपना final जो है वो format generate करेंगे किस file में, text file के किस format में हमें ये चाहिए, तो मैं start करता हूँ इसको यहां पे जये जो है, यह data को मैं select करके copy करता हूँ copy और इस file में मैं इसको paste कर रहा हूँ, यहां पे यहां पर मेरे पास यह तक्रीबन 51 point है ओके यहां पर यह जो point है इसके साथ आपने pt लिखना है ओके point 1 और यहां पर भी आपने pt का text लिखना है ओके इसको आपने double click करके यहां पर drag कर देना है उसके बाद यह वाला जो data हमने paste किया है ओके इसको इसकी जो exact location है वहां पर आपने paste करना है यहां पर zone जो है वो मारे पास 36 है ओके मैं इसको drag करता हूँ और यहां पर मेरे पास zone है वो north है ओके ठीक होगे यहां पर आपने इसको align कर देना है यहां पर अभी हम आपना इसको final touch देंगे equal concatenate first में आपने point number select करना है और second column में आपने एक single space देना है next में आपने zone select करना है single space next में आपने यह नर्थ वाला next में आपने फिर space देना है next easting है space है northern है ओके यहां पर जो है हमारा data complete हो गया यहां पर अभी अगर हम देखे तो यह पहला हमारा point number है फिर यहां पर zone है यहां पर north call है और east है और फिर इसके north की value है यहां पर आप लोग देख सकते है ठीक है यहां पर जो है हमारे पास यह north की value आ गई है इसको आपने double click करना है यहां पर यहां से आपने इसको copy कर लेना है इस data को note pad open करना है यहां पर लाके आपने इस data को paste कर लेना है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह हमारा space format में जो है आपने वहां पर इसको save कर लेना है तो मैं इसको mobile से load करना है तो मैं direct इसको mobile से ही mobile में save कर लेता हूं यहां पर मोबाइल को मैं browse कर लेता हूं और यहां पर यह जो है यह हमारी फाइल है और यहां पर यह जो है इसमें मुबाइल शोर नहीं हो रहा है तो नो प्राब्लम मैं इसको यहां पर document में save कर लेता हूं ओके यहां पर मैं इसको 02 के नाम से save कर करता हूं,Safe,Clos, इसको मैं मुबाइल में ट्रांस f AWS कर 실례 हमारी फाइल बनगी है, इसको यहां से Copy करता हूं और यहां पर मुबाइल में मैं इसको पेस्ट कर लेता हूं, तो यह फाइल हमेरी यहां पेस्ट होगी है, अभी हमने इसकी Conversion करनी है, तो conversion के यह मैं इसको mobile में on करता हूं record और इसको मैं start करता हूं यहाँ पर मैंने screen recording on कार लिया है mobile पर यहाँ पर आप interface पर देख सकते हैं टाप left में जो second option है quad converter यहाँ पर मैं इसको touch करता हूं जैसे ही यहां पर मैंने इसको टच किया है और यहां पर different option आ गये हैं इन में जो भी आपको मतलूबा हो आप उसको select कर सकते हैं हम यहां पर from utm से कर सकते हैं या batch converter से कर सकते हैं तो कि हमने utm को latitude और longitude में convert करना है तो यहां पे मैं from UTM पे क्लिक करता हूँ अगर यहां से क्लिक करें तो भी यही menu आएगा और अगर मैं इसको दबारा करता हूँ और batch converter पे करता हूँ from UTM करूँ तो भी same menu आता है यहां पे file format आपको आलरी बताया जा रहा है जो के हमने एक्सल में पहले स्क्रीन में देखा है यहां पे यह जो है input UTM कोडिनेटर sequential, sequentially, sea example, id zone, north, south, hemisphere, easting, northern तो यहां पे आप देखें, pt01, pt02 तो यहां पे इसमें space नहीं है, यह आपने ख्याल रखना है के जो भी file format आप बनाएंगे, उसमें space नहीं देना आपने उसके बाद जो है, वो आपका zone है और south, north, जो भी आपका है, उसमें आपने select करना है, और उसके बाद इस्टिंग और नाप नहीं गए तो यहां पे load file, text file लिखा है text file आलरी हमने बना ली थी, zero two यहां पे मैंने इसको जैसे select किया तो यह file format जो है, हमारा वो load हो गया यहां पे आप लोग उपर देख सकते हैं, ठीक है अभी यहां पे save result to database अगर आप check करना चाहें तो कर ले, नहीं करना तो भी कोई problem नहीं है यहां यह जो go का tab बना है, यहां पे आपने click करना है जैसे आप यहां पे click करेंगे, डेटा के हसाब से यह थोड़ा सा time लेगा और यहां पे आप लोग देख सकते हैं, हमारे जो 51 point थे वो सारे के सारे जो हैं, वो convert हो गया है इसके साथ easting और narthing भी show हो रहा है point number भी show हो रहा है, और lat long की value जो है वो भी show हो रही है और degree minute second की जो value है वो भी show हो रही है बाकी और इसमें जो maximum data है, वो हर point के साथ यहां पे आगया है आप लोग देख सकते हैं, यहां पे हमारे पास 51 point थे यहां पे आप लोग देख सकते हैं, लास्ट में जो है 51 point थे हमारा data जो है वो convert होके आ गया है तो यह था procedure के mobile app को use करते वे आप इस data को कैसे extract कर सकते हैं उमीद है video आप लोगों को पसंद आया होगा नेक्स वीडियो में हम देखेंगे कि इस data को use करते वे हम अपने point जो है वो इसी app में कैसे plot कर सकते हैं और अगर इस वीडियो में कोई भी आपका question हो तो आप पूश सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग, अल्ला आफिस